मॉर्निंग स्टूडेंट, मैं Dr.Vandana Ankodia, Government College Bundi. बच्चों, हम सहसंयोजक बंध के बारे में बात कर रहे थे। आज हम उसके दिशात्मक गुण के बारे में बात करेंगे कि जो दो कक्षक होते हैं उनके अतिव्यापन से एक सहसंयोजक बंध बनता है, जिनमें विपरीत चक्रण वाले अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होना ज़रूरी होता है। और यदि हम हाइड्रोजन का एग्जाम्पल लें तो हाइड्रोजन के एग्जाम्पल में आप देखिए कि इसके वन एस कक्षक में हमें एस एस ऑर्बिटल्स के बीच में अतिव्यापन देखने को मिलता है। ये, अ, एच ए का ऑर्बिटल हो गया, ये एच बी का हो गया, और इन दोनों में इस तरह से अतिव्यापन होता है। इससे हमारा सिग्मा बंध बनता है। तो जो एक्स, अ, कक्षक होते हैं वो स्फेरिकल होते हैं, यानी गोल होते हैं, जो कि एक्स, वाई और जेड तीनों अक्षों में एक जैसे नज़र आते हैं। तो इनकी दिशा या का बंध पर प्रभाव नहीं पड़ता है। तो किसी भी दिशा के दोनों कक्षक एक दूसरे के समीप आए तो अतिव्यापन होगा और सहसंयोजक बंध भी बन जाता है, और उसे हम सिग्मा बंध कहते हैं। लेकिन यदि पी कक्षक का अतिव्यापन हो तो सहसंयोजक का बंध का जो बंध का निर्माण होगा उस पर दिशा का प्रभाव पड़ेगा। इसके लिए हम एग्जाम्पल लेते हैं B B boron boron, अ, एटम आपस में अतिव्यापन करके किस तरह से बंध बनाते हैं। तो बोरोन का यदि हम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखें तो इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता है one S two, two S two, two P X one, यानी पी एक्स में एक इलेक्ट्रॉन मौजूद है, अर्थात एक अयुग्मित इलेक्ट्रॉन किसमें प्रेजेंट है, टू पी एक्स वन के अंदर। तो जो बोरोन बोरोन अणु है केवल उस स्थिति में बनेगा यदि बोरोन परमाणु एक दूसरे की ओर एक्स अक्ष पर बढ़ेंगे, क्योंकि इसी अक्ष पर कक्षकों का अतिव्यापन होगा, क्योंकि पार्टिसिपेट करने वाला कौन सा ऑर्बिटल है, पी एक्स है। अब आप यहाँ पर देखिए कि अलग-अलग परमाणु का यदि हम एग्जाम्पल लें तो आप इसके अंदर देखिए हमने वाटर मॉलिक्यूल का एग्जाम्पल लिया है और अमोनिया का एग्जाम्पल लिया है। तो जल के एक अणु में एक ऑक्सीजन परमाणु पर दो हाइड्रोजन परमाणु के साथ जुड़े हुए हैं। तो ऑक्सीजन परमाणु के अयुग्मित इलेक्ट्रॉन कहाँ कहाँ पर मौजूद होते हैं, पी वाई और पी जेड कक्षक में, और प्रत्येक हाइड्रोजन परमाणु के पास एक एक वन एस इलेक्ट्रॉन उपस्थित होता है। यदि दो हाइड्रोजन परमाणु एक्स, वाई और जेड अक्ष की दिशा में ऑक्सीजन की ओर आएँगे तो अतिव्यापन होगा और हमें दो सिग्मा बंध बनते हैं, और इस प्रकार एक एच टू ओ अणु का निर्माण होता है, जिसका स्ट्रक्चर आप यहाँ पर देख रहे हैं। ये देखिए इस दिशा में आया और ये इस दिशा में आया और इस तरह से हमें एक वाटर मॉलिक्यूल दिख-, मिलता है।
यहाँ पर जो एच ऑक्सीजन हाइड्रोजन ये जो बंद होता है 90 डिग्री पर होना चाहिए, क्योंकि दोनों पी वाई और पी जेड कक्षक परस्पर 90 डिग्री का कोण पर स्थित होते हैं, लेकिन जल का जो बंध कोण होता है वो कितना होता है? 104 डिग्री 28 मिनट होता है। इसका स्पष्टीकरण ये दिया गया है कि दोनों बंद इलेक्ट्रॉन परस्पर एक दूसरे को प्रतिशत प्रतिकर्षित करते हैं और बंध कोण को बढ़ा देते हैं। बाद में संकरण की अवधारणा से इस आधार की पुष्टि की है, जिसे हम पिछले वीडियो में पढ़ चुके हैं। अब अगला एग्जाम्पल है हमारे पास में अमोनिया का। तो अमोनिया का यदि हम, नाइट्रोजन का यदि हम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखें तो बच्चों ये है one s two, two s two, two p x one, two p y one, two p z one, यानी कि तीनों पी ऑर्बिटल्स के पास में एक एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है। और हाइड्रोजन के पास में वन एस वन प्रेजेंट है, तीन हाइड्रोजन है तो यहाँ पर हमें तीन सिग्मा बंध नजर आते हैं और तीनों सिग्मा बंध P X, P Y, P Z एक दूसरे के 90 डिग्री कोण पर होते हैं और तीनों ही जो 90 डिग्री के कोण पर होते हैं तो उसी दिशा में ये अतिव्यापन करते हैं। अब अगली जो अवधारणा है वो है आपके अनुनाद द्वारा सहसंयोजक बंध की व्याख्या करना, यानी कि यदि हमको कोवलेंट बॉन्ड को समझना है तो रेजोनेंस के द्वारा भी हम इसे समझ सकते हैं। तो कुछ अणुओं के सहसंयोजक बंध की प्रकृति की व्याख्या अनुनाद द्वारा भी ही संभव हो सकती है, जैसे कि कार्बोनेट आयन। तो कार्बोनेट आयन की संरचना आप यहाँ पर देखिए, ये इसकी, ये इसका स्ट्रक्चर है। तो इस संरचना में एक ऑक्सीजन परमाणु कार्बन के साथ द्विबंध बनाता है, जबकि शेष दो एकल बंध द्वारा कार्बन से जुड़े हुए हैं। अर्थात एक ऑक्सीजन परमाणु का बंध क्रम दो होना चाहिए और शेष दोनों ऑक्सीजन परमाणु और कार्बन परमाणु का जो बंध क्रम है वो चार ही है। किंतु वस्तुतः ऐसा नहीं होता है कि कार्बोनेट आयन के तीनों ऑक्सीजन परमाणु एक दूसरे के एकदम समान होते हैं और समतलीय संरचना यानी कि सी ओ सी 120 डिग्री होता है। पॉलिंग ने इसकी व्याख्या रेजोनेंस के आधार पर की। इसके अनुसार कार्बोनेट आयन की तीन संभावित संरचनाएं उन्होंने बताई और उन्होंने कहा कि जो उसका जो नेगेटिव चार्ज है उनमें किस तरह से रेजोनेंस होता है, किस तरह से मूवमेंट होता है। तो फर्स्ट देखिए यहाँ पर डबल बॉन्ड है, एक ऑक्सीजन डबल बॉन्ड के साथ में है और दोनों ऑक्सीजन के पास नेगेटिव चार्ज है। अगली बार में यदि हम इसको ए कहें, इसको बी कहें, इसको सी कहें, तो अगली बार जो हमारा बी है उस पर डबल बॉन्ड है और दोनों पे नेगेटिव चार्ज आ गया। अब जो आपका सी है उस पर दोनों, उस पर नेगेटिव डबल बॉन्ड आ गया और दोनों पे नेगेटिव चार्ज आ गया। तो ये इसकी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है, अनुनादी संरचनाएं हैं।
इसी तरह से यदि हम सल्फेट आयन की बात करें तो हमें इस तरह की संरचना मिलेगी। आप फर्स्ट देखिए, सल्फेट आयन के अंदर एस है, प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट के अंदर है और यहाँ पे चारों ऑक्सीजन जो परमाणु है उन पर नेगेटिव चार्ज है। इसी तरह से आप यहाँ पर देखिए कि यदि डबल बॉन्ड बन जाता है तो जो सल्फर है उसको प्लस वन ऑक्सीडेशन स्टेट के अंदर आ जाता है और तीन ऑक्सीजन के ऊपर नेगेटिव चार्ज हो जाता है। अगला रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर आप देखेंगे कि दोनों के ऊपर लॉन डबल बॉन्ड आ जाते हैं दो ऑक्सीजन के ऊपर और दो के पास नेगेटिव चार्ज आ जाते हैं दो ऑक्सीजन के पास। इसी तरह से तीसरे स्ट्रक्चर में आप ये देखिए कि जो हमारा सल्फर है उसमें नेगेटिव चार्ज आ रहा है और तीन ऑक्सीजन जो हैं हमारे वो उन पर डबल बॉन्ड है और एक ऑक्सीजन के पास में नेगेटिव चार्ज है। इसी तरह से आप लास्ट एग्जांपल लास्ट स्ट्रक्चर आप यहाँ देखिए कि सारे ऑक्सीजन डबल बॉन्ड से बॉन्डेड हैं और जो सल्फर है उसके ऊपर नेगेटिव चार्ज आया हुआ है। इसी तरह से हम नीचे नाइट्रेट आयन है उसकी तीनों अनुनादी संरचनाएँ देखें तो आप यहाँ पर देखिए कि नाइट्रोजन है, इसमें एक ऑक्सीजन डबल बॉन्ड से बॉन्डेड है, एक में सिंगल बॉन्ड है और एक में इसमें कोवलेंट बॉन्ड पाया जाता है, यानी कि नाइट्रोजन है अपना लॉन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है ऑक्सीजन को दे देता है। इसी तरह से सेकेंड स्ट्रक्चर के अंदर आप ये देखिए कि एक अब दूसरा ऑक्सीजन है उस पर पॉजिटिव चार्ज आ गया, डबल बॉन्ड आ गया और दूसरे ऑक्सीजन के साथ इसने कोऑर्डिनेशन बॉन्ड बना लिया। इसी तरह से हमें तीसरा स्ट्रक्चर देखना पड़ता है। उन तीनों संरचनाओं में नाइट्रोजन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज होता है क्योंकि ये अपना लास्ट बचा हुआ जो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है वो कोवलेंट बॉन्ड बनाने में जो है वो डोनेट कर देता है, या हम दूसरे शब्दों में क्या है पार्टिसिपेट कर लेता है। इसी तरह से बच्चों और एग्जाम्पल यदि हम कार्बन मोनोऑक्साइड का देखें तो कार्बन मोनोऑक्साइड की देखिए फर्स्ट सेकंड थर्ड ये तीनों संभावित संरचनाएं होती है रेजोनेंस की। इसमें देखिए पहले डबल बॉन्ड है, सिंगल बॉन्ड आया तो पार्शियली पॉजिटिव चार्ज आ गया कार्बन पे, इधर पार्शियली नेगेटिव आ गया और इधर हम देखेंगे कि यदि ऑक्सीजन पे पॉजिटिव है इधर पार्शियली नेगेटिव चार्ज आ गया। कब आएगा? उस कंडीशन में आएगा जब ऑक्सीजन है अपना lone pair of electron carbon को दे देता है। अगला स्ट्रक्चर है हमारा कार्बन डाइऑक्साइड का। तो कार्बन डाइऑक्साइड की दो संरचनाएं हैं, वो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर आप यहाँ देखिए, ये तो सिमेट्रिकल है, ये असिमेट्रिकल है और अनुनाद में इसका योगदान कम होता है क्योंकि इसमें ऑक्सीजन, बच्चों हमेशा ये चीज़ का ध्यान रखिएगा कि रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में वही स्टेबल होता है। यदि किसी इलेक्ट्रोनेगेटिव है, यदि उस पर पॉजिटिव चार्ज आता है तो रेजोनेटिंग हाइब्रिड स्टेबल नहीं होता है। यानी रेजोनेंस के लिए हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है कि जो हमारा इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम है उस पर पॉजिटिव चार्ज नहीं होना चाहिए। यदि उस पर पॉजिटिव चार्ज आएगा तो वह संरचना में कम भाग लेगा। और आप यहाँ पर देखिए कि जो हमारा ये वाला स्ट्रक्चर है इसमें ऑक्सीजन पे पॉजिटिव चार्ज आ रहा है, इसलिए ये अनुनाद में कम सहयोग करता है, कम योगदान देता है। अगला आप एग्जाम्पल देखेंगे बेंजीन का। तो बेंजीन में ये देखिए किस तरह की संरचना है, ये केकुले संरचना है और ये डेबार की संरचना है और ये आयनिक संरचना है। तो किस तरह से रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर हमें अलग अलग कंपाउंड्स में देखने को मिलते हैं, ये देखिए।
हम्म, अगला आ रहा है कि जिस संरचना में निकटतम परमाणुओं पर समान आवेश हो, वह भी अनुनाद में कोई योगदान नहीं देते। उदाहरण के लिए यदि हम हाइड्रोजोइक अम्ल यानी एन एच टू की निम्न तीन संभावना है, हाइड्रोजोइक एसिड की यदि हम देखें तो इसमें जो थर्ड संरचना का कोई महत्व नहीं है। थर्ड संरचना कौन सी है ये? क्योंकि इसमें दोनों निकटतम नाइट्रोजन परमाणु है, दोनों पे पॉजिटिव चार्ज आ रहा है, यानी कि यदि ये स्ट्रक्चर बनता है तो भी ये स्टेबल नहीं होगा, इसका रेजोनेंस में पार्टिसिपेट नहीं कर पाएगा। इसी तरह से ये वाले ये दो स्ट्रक्चर हैं जो ही हमारा इसमें पार्टिसिपेट करेंगे। इसका अगला पॉइंट है कि वे संरचनाएँ जिनमें धन विद्युतीय तत्व ऋणावेशित हो, ऋणावेशित तत्व का धनावेश अनुनाद में कोई योगदान नहीं देती है। उदाहरण के लिए यदि हम एच एफ की बात करें तो एच एफ का अनुनाद में कोई योगदान नहीं होता। इस प्रकार यदि एसीटोन अणु से एक प्रोटॉन निकाले तो एक ऋणायन बनता है। उस ऋणायन में अब आप यहाँ पर देखिए, ये एक ऋणायन बना है, इसकी तुलना में ये इसका योगदान अधिक होगा। और उसकी वजह क्या है बच्चों कि यदि कोई इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम प्रेजेंट है उसमें, तो उस इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम पर यदि नेगेटिव चार्ज आ जाता है तो स्टेबिलिटी को बढ़ा देता है। उससे पहले मैंने कहा था कि यदि कोई इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम है उस पर यदि सपोज कीजिए ऑक्सीजन पे पॉजिटिव चार्ज है तो उसकी स्टेबिलिटी को कम करेगा, लेकिन इसी ऑक्सीजन पे यदि नेगेटिव चार्ज आ जाता है तो वो स्टेबिलिटी को बढ़ा देता है, यानी कि उसका जो कंट्रीब्यूशन होगा रेजोनेंस के अंदर वो काफ़ी ज़्यादा होता है, वो बढ़ जाता है। अगला पॉइंट है कि किसी संरचना में सहसंयोजक बंध की जितनी अधिक संख्या होगी वह अनुनाद में उतना ही अधिक योगदान करेगा, यानी कि जितनी ज़्यादा रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स हमें देखने को मिलेंगे उतनी ही उसकी स्टेबिलिटी को वो बढ़ाएँगे। यानी बी एफ थ्री के लिए निम्न प्रकार की संरचनाएं हैं। ये देखिए, ये फर्स्ट है, यद्यपि इनमें फ्लोरीन एक ऋण विद्युतीय तत्व पर धनावेशित उपस्थित तथा इस आवेश में अधिक महत्वपूर्ण बात यह है कि बोरोन इलेक्ट्रॉन न्यूनता को समाप्त हो गई है, यानी इसमें बोरोन की जो इलेक्ट्रॉन न्यूनता है वो समाप्त हो गई। बच्चों यहाँ पर आप सिग्मा बंध का बनना देखिए कि जो बोरोन बोरोन परमाणु है उसमें सिग्मा बंध किस तरह से बनता है। तो बोरोन के अंदर आप ये देखेंगे इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखिए one S two, two S two, two P X one है। अब यहाँ पर ये देखिए कि ये पी ऑर्बिटल है, ये दिशात्मक है, यानी कि पी ऑर्बिटल आपस में ओवरलैप करके सिग्मा बंध बना रहे हैं, यानी कि ये दिशात्मक है। इसी तरह से बच्चों अगला एग्जाम्पल आप देखिए फ्लोरीन का। यहाँ पर आप ये देखिए कि कैसे पाई बंध बनता है। पाई बंध बनने के लिए क्या होगा, समपार्श्विक अतिव्यापन होगा। और इसका एग्जाम्पल आप कार्बन जैसे सी सी टू बनता है, ओ टू बनता है, तो आप यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखिए दोनों के। अतः दोनों के पास दो अयुग्मित इलेक्ट्रॉन है। ऑक्सीजन में दोनों अयुग्मित इलेक्ट्रॉन पी वाई और पी जेड कक्षक उपस्थित होते हैं और हमें पता है ये 90 डिग्री के एंगल पर होते हैं, दोनों जितने भी एक्स वाई जेड है तीनों 90 डिग्री के एंगल पर होते हैं। तो उसी डायरेक्शन में ओवरलैपिंग करने पर या साइड वाइज अतिव्यापन यानी इस तरह से अतिव्यापन करने पर हमें पाई बंध मिलता है और वो इस तरह से होगा।
अब एक और इंपॉर्टेंट चीज़ आती है, क्योंकि अतिव्यापन में जो पाइबंध होता है वह समपार्श्विक अतिव्यापन होता है। बच्चों इंपॉर्टेंट चीज़ हुई है। तो पाइबंध जो है सिग्मा बंध की तुलना में दुर्बल प्रकृति का होता है, क्योंकि जितनी ज़्यादा ओवरलैपिंग होगी बॉन्ड इतना ही स्ट्रांग बनेगा। तो हम ये कह सकते हैं कि जो सिग्मा बंध होते हैं इनमें जो ओवरलैपिंग होती है बहुत ज़्यादा होती है बनस्पत पाई बॉन्ड के। इसी तरह से बच्चों यहाँ पर नाइट्रोजन का एग्जाम्पल देखिए आप, नाइट्रोजन में भी किस तरह से समपार्श्विक अतिव्यापन हो रहा है, एक सिग्मा बंध बन रहा है, बन रहा है और यहाँ पर दो पाई बंध बन रहे हैं। तो पाई बंध के आप यहाँ पर देखिए कि किस तरह से Y P Y axis P Y axis के साथ ओवरलैप कर रहा है, पी जेड पी जेड के साथ ओवरलैपिंग कर रहा है और यहाँ पर आप ये देखिए एक्स एक्सिस पर हमें सिग्मा बॉन्ड देखने को मिलता है। अब हमने बच्चों अनुनादित संरचना की हम बात कर रहे थे, तो किसी भी अणु को निम्नतम ऊर्जा स्तर वाले अनुनादित संरचनाएं हैं उसकी वास्तविक संरचना और की ऊर्जा में अंतर होता है, इसे ही हम रेजोनेटिंग एनर्जी। अब बात आती है कि रेजोनेटिंग एनर्जी क्या है। तो रेजोनेटिंग एनर्जी क्या है कि यदि जो निम्नतम ऊर्जा स्तर है और जो वास्तविक है दोनों में यदि अंतर आता है, यानी कि हम कह सकते हैं कि किसी अणु के लिए कम ऊर्जा अंतर या लगभग समान ऊर्जा वाली जितनी अधिक अनुनादित संरचनाएं वह अणु की अधिक स्थायी होगा। इसके लिए क्या होगा, अनुनादी ऊर्जा का मान उतना ही अधिक होना, जैसे कार्बोनेट की जो अनुनादी ऊर्जा होती है उसकी 42 किलो कैलोरी पर मोल होती है। इसी तरह से बच्चों हम अनुनाद रेजोनेंस के नियम की बात कर रहे थे, तो रेजोनेंस में प्रत्येक सहयोगी संरचना में परमाणु की आपेक्षिक व्यवस्था समान होती है, आ, समान होती है और उनके बंध कोण व बंध लंबाई के मान प्रेक्षित मानों से अधिक भिन्न नहीं होते हैं। सेकंड पॉइंट है प्रत्येक सहयोगी संरचना में अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की संरचना समान होती है, यानी कि रेजोन ऐसा नहीं है कि जो अनपेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है रेजोनेंस में उनमें से कम हो जाएगा या ज़्यादा हो जाएगा, ऐसा नहीं होता है। थर्ड पॉइंट है कि सभी सहयोगी संरचनाओं का ऊर्जा लगभग बराबर होती है। उच्च ऊर्जा वाली संरचनाएं अनुनाद में अधिक योगदान देती हैं। उदाहरण के लिए जैसे अपन ने नीचे यहाँ पे बेंजीन का पीछे एग्जाम्पल लिया था। तो बच्चों ये तो हमने बात की रेजोनेंस की। अब बच्चों मैंने आपको हाइब्रिडाइजेशन पिछले वीडियो में पढ़ा दिया था। अब हम कुछ मॉलिक्यूल्स और कुछ आयंस हैं जिनकी संरचना और साथ ही उनकी आकृति किस तरह की होती है इसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो बच्चों यहाँ पर आप सबसे पहले देखिए B E C L two है, इसमें हाइब्रिडाइजेशन एस पी होता है और जो बंधी इलेक्ट्रॉन की संख्या दो है और अबंधी इलेक्ट्रॉन इसमें नहीं मिलता है, इसकी स्ट्रक्चर लीनियर होती है। इसी तरह से carbon dioxide S P hybridise है, चार इसके अंदर बंधी इलेक्ट्रॉन युग्म होते हैं, इसमें बंधी नॉन बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन्स नहीं है, उनकी आकृति भी लीनियर होती है। इसी तरह से बच्चों टिपिकल एग्जांपल ये दोनों हमने देख लिए थे। आप N N O two plus का देखिए, ये एस पी हाइब्रिडाइज है, इसमें चार बंदी इलेक्ट्रॉन होते हैं, उसमें एक नॉन बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन का यहाँ पे मिलेगा और उसकी आकृति जो है एंगुलर होती है, कोणीय होती है। और जो आप बॉन्ड एंगल देखिए 118 डिग्री होता है। इसी तरह से बच्चों नाइट्रोजन नाइट NO2 देखिए, नाइट्रोजन ऑक्साइड देखिए, इसमें वो sp2 है। इसी तरह से आप यहाँ पर देखिए माइनस चार्ज है, नाइट्राइट है, नाइट्रेट है, वो भी सभी sp2 hybridise हैं। और इनकी यदि आप बंदी इलेक्ट्रॉन देखेंगे तो नाइट्राइट की फोर होती है, बाकी इन दोनों में तीन तीन होते हैं। और यदि अबंधी इलेक्ट्रॉन की अपन उनके यदि स्ट्रक्चर देखें तो जो हमारा नाइट्रोजन ऑक्साइड है वो कोणीय होता है, एंगुलर होता है, जबकि जो नाइट्रेट नाइट्राइट है वो हमारा एंगुलर होगा, जबकि हमारा जो नाइट्रेट है वो समतल कोणीय उसकी स्ट्रक्चर हो जाती है। और इसी तरह से बच्चों टिपिकल एग्जांपल यहाँ पर सल्फेट का है, जिसका कि हाइब्रिडाइजेशन sp3 होता है और उसमें जो बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन्स होते हैं फोर होते हैं, नॉन बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन नहीं होते हैं, और चतुष्फलकीय यानी टेट्राहेड्रल इसका स्ट्रक्चर होता है। अब बच्चों यहीं पर आप कुछ और टिपिकल एग्जाम्पल्स यदि देखेंगे तो आप यहाँ पर देखिए कि सबसे सी एल एफ थ्री है तो सी एल एफ थ्री में एटी सेवन डिग्री और टी शेप का है ये। इसी तरह से बच्चों यहाँ पर आप ये देखिए I F seven है, इसमें S P three D three oxide वो मिलता है हमें हाइब्रिडाइजेशन देखने के लिए। और ये इसका जो स्ट्रक्चर है वैसे रेगुलर पेंटागोनल बाई पिरामिडल होता है, कई बार स्क्वायर पिरामिडल भी स्ट्रक्चर होता है, और उसका बॉन्ड एंगल जनरली 90, 72 और 90 डिग्री के करीब होता है। तो बच्चों ये तो हाइब्रिडाइजेशन हमने पढ़ा, साथ ही हमने जितने भी हमारे सहसंयोजक बंध हैं उनमें जो दिशात्मक गुण हैं उनके बारे में पढ़ा है, और इसके साथ ही हमने रेजोनेंस के बारे में पढ़ा है कि कुछ चीज़ों की जो व्याख्या है वो रेजोनेंस के द्वारा हम कर सकते हैं, कुछ बॉन्ड्स की व्याख्या को हम रेजोनेंस के द्वारा समझा सकते हैं कुछ मॉलिक्यूल को, तो हम उनके बारे में पढ़ा। अगले वीडियो में हम इसके आगे पढ़ेंगे। धन्यवाद।